Welcome to speLL ouT के एक और नई वीडियो में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे रिसेंटली रिलीज हुई enola Holmes 2 movie के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मूवी की स्टार्टिंग होती है एनोला से, जहां पर कि उसने अब खुद की एजेंसी खोल ली है, क्योंकि एनोला भी अब अपने ब्रदर शर्लॉक होम्स की तरह एक डिटेक्टिव बनना चाहती है। पर हम आगे मूवी में देखते हैं एनोला के पास जितने भी लोग आते हैं वो सिर्फ इसलिए आते हैं ताकि वो उन्हें शर्लॉक से मिलवा दें, और इससे परेशान होकर एनोला वहाँ से अपना बैग पैक कर कर वापस अपने घर जा रही होती है। पर तभी उसके पास एक छोटी बच्ची आती है वहाँ पर, और उस लड़की का नाम बेसी होता है, और वो बताती है कि उसकी बड़ी बहन लापता है और उसी को ढूंढने में वो एनोला की हेल्प चाहती है। जिसके बाद जो बेसी रहती है वो एनोला को अपने घर ले जाती है, और वो स्लम्स में रहते थे जहाँ पर कि एक एक रूम में छह से भी ज़्यादा लोग रहते थे, और वो सारे एक तिल्ली बनाने वाली फैक्ट्री में काम करते थे। तो उसके बाद हम देखते हैं जब एनोला बेसी के साथ उसके घर पहुंच जाती है तो वहां पर हमें पता चलता है जो सैरा है वो बेसी की रियल सिस्टर नहीं है, और साथ ही हमें पता चलता है जो सैरा है वो बेसी को कहीं से उठाकर लाई थी, जिसके बाद उसने उसकी टेक केयर करी थी। जिसके बाद जो एनोला है वो वहाँ पर उस पूरे रूम को ऑब्जर्व करती है और साथ ही बताती है कि जो सैरा है वो एक हफ्ते से लापता है। और जिसके बाद हम देखते हैं जो एनोला है वो जब उस पूरे रूम को ऑब्जर्व कर लेती है तो तभी वहाँ पर मे आती है, और जो मे रहती है वो एनोला से कहती है कि हमें अमीर लोगों की हेल्प नहीं चाहिए। पर जो बेसी थी वो अपनी बहन को ढूंढना चाहती थी, तो इसलिए वो एनोला को बताती है कि जो सैरा थी वो दो जॉब करती थी, वो मॉर्निंग शिफ्ट में फैक्ट्री में काम करती थी और सेकंड शिफ्ट में वो एक पब में बर्तन धोती थी। और गायब होने से पहले फैक्ट्री में उसका मिस्टर क्राउड से झगड़ा हुआ था, क्योंकि मिस्टर क्राउड सैरा पर चोरी का इल्ज़ाम लगा रहे थे, पर जो सैरा थी वो चोर नहीं थी, ऐसा बेसी का मानना था। जिसके बाद जो एनोला रहती है वो अगले दिन उसी फैक्ट्री में जाती है वहाँ पर वर्कर बनकर, और जैसे ही वो अंदर जा रही होती है तो वहाँ पर कुछ टेस्ट हो रहा होता है, जहाँ पर कि वो देखते हैं कि जो भी अंदर आ रहे हैं वर्कर्स उन्हें टाइफाइड तो नहीं है, क्योंकि ये बीमारी दो साल से उस फैक्ट्री में फैली हुई थी। जिसके बाद जब एनोला फैक्ट्री में अंदर एंटर कर जाती है तो उसे एक ऑफिस दिखता है जिसमें उसे जाना था, पर उसे सबका ध्यान भटकाना था, तो इसलिए वो वहाँ पर जितनी भी तीलियाँ रखी रहती है उन्हें गिरा देती है। जिसके बाद सबका ध्यान उसी पर हो जाता है और जो एनोला रहती है वो वहाँ से निकलकर उस ऑफिस में चली जाती है। जिसके बाद वो ऑफिस में जाकर कुछ लॉकरों को चेक करती है, जहाँ पर कि उसे एक रजिस्टर मिलता है, पर उस रजिस्टर में कुछ पर्चे फटे हुए थे। और जिसके बाद वो देखते हैं कि साइड में एक मीटिंग चल रही है और उस मीटिंग में वही सारे लोग होते हैं जिन्होंने इस फैक्ट्री में इन्वेस्ट किया था, जिसमें इंक्लूड थे मिस्टर चार्ल्स, मिस्टर लाइन और मिस्टर लाइन का बेटा और मीडाट रॉय, और साथ ही और भी लोग होते हैं वहाँ पर। और वो सारे वहाँ पर परेशान होते हैं क्योंकि उस ऑफिस से कुछ चोरी हुआ है और इसी चोरी का इल्ज़ाम सैरा पर लगाया गया था। और जिसके बाद एनोला वहाँ से बचकर निकल जाती है और वो उसके बाद मे का पीछा करती है क्योंकि उसे लगता था कि मे को सैरा के बारे में कुछ पता है। जिसके बाद जब एनोला पब में पहुंच जाती है तो उसे पता चलता है कि जो मे है वो उस पब में डांस करती है और सैरा भी उसी के साथ वहाँ पर डांस करती थी। जिसके बाद एनोला मेकअप रूम में पहुंच जाती है और वो मे से बात कर रही होती है। और जिसके बाद हम देखते हैं जो मे है वो एनोला को कुछ बताना नहीं चाहती थी और साथ ही वो एनोला की गर्दन पर चाकू रखकर उसे वहां से जाने के लिए कहती है। जिसके बाद हम एक आदमी को देखते हैं जो कि एनोला को वहां से निकालने के लिए आ जाता है, पर जो एनोला थी वो उस आदमी को कुछ सिक्के दे देती है, जिसके बाद वो सैरा की मेकअप टेबल के पास पहुंच जाती है।
और जिसके बाद एनोला को वहाँ पर एक लेटर मिलता है, जिसके बाद वो उस लेटर को लेकर वहाँ से निकल जाती है। और उस लेटर में कुछ पोएम्स लिखी थी और साथ ही लास्ट में एक रेड कलर का फ्लावर बना हुआ था, जिसके बाद एनोला को लगता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है। पर उसके बाद एनोला सामने से अपने भाई शर्लॉक होम्स को देखती है जो कि नशे में रहता है, जिसके बाद जो एनोला रहती है वो शर्लॉक को उसके रूम तक छोड़ने के लिए जाती है। और जब एनोला शर्लॉक को उसके रूम में छोड़ देती है तो उसके रूम की हालत हमें वैसे ही दिखाई जाती है जैसा कि पिछली मूवियों में हमें बताया गया था। सारा सामान बिखरा हुआ और एक वॉल पर कुछ पेपर से लगे हुए, जिसके बाद एनोला वहाँ से चली जाती है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं जो एनोला है वो एक गार्डन में बैठी रहती है और वो जहाँ पर बैठी रहती है वहाँ से ट्विस्क बेरी रोज की जाता था और वो रोज वहाँ पर ट्विस्क बेरी को ये देखने के लिए आती थी कि वो सेफ है या नहीं। पर इस बार ट्विस्क बेरी एनोला को देखता है और वो एनोला से बात करने के लिए वहाँ पर आता है। पर जो एनोला थी वो उस केस में किसी की हेल्प नहीं लेना चाहती थी, इसलिए वो ट्विस्क बेरी को वापस भेज देती है। जिसके बाद जो एनोला थी वो उस लेटर को दोबारा पढ़ती है और उसे वहाँ पर लेटर में कुछ वर्ड्स मिलते हैं जो कि उस पोएम के अंदर लिखे हुए थे और जो वो वर्ड्स थे उन्हें मिलाकर एक एड्रेस उसे मिल जाता है। और वो जब उस एड्रेस पर जाती है तो वहाँ पर एक फ्लैट होता है, जिसके अंदर जाने के बाद उसे पता चलता है कि वो जो वो फ्लैट था वो किसी विलियम का था। और जैसे ही वो अंदर रूम में जाती है तो उसे वहाँ पर मे की बॉडी मिलती है और उसे किसी ने चाकू से हार्म करा था, जहाँ पर कि मे एनोला को कुछ बताने की कोशिश करती है पर वो कुछ बता नहीं पाती, उसकी वहीं पर डेथ हो जाती है। और उसके मरते ही एकदम से ही वहाँ पर पुलिस आ जाती है। पर मे ने मरने से पहले एनोला को एक लेटर दिया था, पर एनोला उसे छुपा लेती है वहाँ पर। और जो वहाँ पर वो पुलिस वाले आए थे उसमें एक लेस्टर्ड और दूसरा ग्रिल था, और जो ग्रिल था वो शर्लॉक को पसंद नहीं करता था और उसके सामने शर्लॉक की उसे बहन मिल गई थी एक केस में फंसी हुई। जिसके बाद ग्रिल एनोला को साफ साफ एक मर्डर केस में अरेस्ट करना चाहता है, पर जो एनोला थी वो उस पेपर को लेकर वहां से भाग जाती है और वहां से भागकर जो एनोला थी वो शर्लॉक के घर पर पहुंच जाती है। जिसके बाद शर्लॉक के पास लेस्टर्ड आता है और वो उससे कहता है कि एनोला को अरेस्ट करने वाले हैं। जिसके बाद वो उसके रूम की वहां पर तलाशी भी लेता है, पर जो एनोला थी वो एक वॉल के पीछे थी, जिसके चलते वो एनोला को नहीं ढूंढ पाता और वहां से चला जाता है। जिसके बाद वो शर्लॉक से पूछते है कि वो किस केस पर काम कर रहा है, जहाँ पर कि शर्लॉक बताता है कि कुछ गवर्नमेंट फंड से कुछ पैसे चोरी हो रहे हैं और वो जो पैसे हैं वो अलग अलग अकाउंट में जाते हैं और जैसे उन अकाउंट तक पहुंचता है वो वहाँ से दूसरे अकाउंट में शिफ्ट हो जाते हैं और वहाँ पर ना ही कोई सबूत छूट रहा है और ना ही वो किसी आदमी के बारे में पता कर पा रहा है। और जिसके बाद शर्लॉक सोचता है कि एनोला को अब अरेस्ट करने ही वाले हैं, तो वो एनोला से कहता है कि वो पूरे दिन उसी रूम में रहे। जिसके बाद शर्लॉक कहता है कि वो पूरे केस को खुद ही सॉल्व करेगा। जिसके बाद शर्लॉक उसी क्राइम सीन पर जाता है जहाँ पर कि मे की बॉडी पड़ी हुई थी। इसके बाद शर्लॉक उस रूम को ऑब्जर्व कर रहा होता है तो उसे वहाँ पर एक कैप मिलती है जो कि किसी चोर की होती है और वो वही चोर था जो कि उसके केस से भी रिलेटेड था। और वहाँ पर उसे एक मैच बॉक्स फैक्ट्री का लोगो मिलता है, जिसके बाद शर्लॉक को कुछ समझ में आता है और वो वहाँ से निकल जाता है। जिसके बाद जो एनोला थी उसे शर्लॉक के रूम में पता चलता है कि ट्वेल्थ मार्च को एक बॉल होने वाला है और वो साथ ही समझ जाती है जो सैरा के रूम में ट्वेल्थ मार्च की डेट का पेपर पड़ा था वो किस लिए पड़ा था, और अब एनोला को भी उस बॉल में जाना था। और जब एनोला बॉल में पहुंच जाती है तो उसे विलियम से बात करनी होती है, पर विलियम के साथ शैपरोन होता है जो कि एनोला को उससे बात करने नहीं देता। जिसके बाद एनोला सोचती है कि अगर वो उससे डांस करते हुए बातें करेगी तब शैपरोन विलियम के पास नहीं रहेगा। तो वहीं पर उसे ट्विस्क बेरी भी दिखता है। इसके बाद वो ट्विस्क बेरी से डांस के दो तीन स्टेप सीखती है और जब एनोला ट्विस्क बेरी से दो तीन स्टेप सीख लेती है तो वो बाहर आती है, जहाँ पर कि उसे मीरा ट्रॉय मिलती है और वो भी वही इन्वेस्टर है जिसने कि उस फैक्ट्री में इन्वेस्ट किया था। और जिसके बाद हम देखते हैं चार्ल्स नाम का आदमी वहाँ पर एक स्पीच दे रहा होता है, जहाँ पर कि वो बता रहा होता है कि एक मैच स्टिक कंपनी ने दो साल में कितना मुनाफा कमाया। जिसके बाद एनोला विलियम के साथ डांस करती है और डांस करते हुए वो विलियम से बताती है कि वो एक डिटेक्टिव है और वो सैरा को ढूंढ रही है। जिसके बाद विलियम कहता है अगर उसे पूरी बात जाननी है तो वो रात को उसे लाइब्रेरी में मिले। और जब एनोला उस लाइब्रेरी में जाती है विलियम से बात करने के लिए, तभी कॉप्स भी आ जाती हैं जो कि एनोला को अरेस्ट कर लेती हैं और उसे जेल में घेर देती हैं। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है, हमें शर्लोक दिखाया जाता है अपने रूम में, जहाँ पर कि वो देखता है कि जितने भी अकाउंट्स में ट्रांजैक्शन हुई हैं उनके बीच में एक मैच स्टिक फैक्ट्री पड़ती है। और जिसके बाद वो नोटिस करता है कि अलग अलग बैंक में होने वाले ट्रांजैक्शन के जो नेम थे वो वो सारे डांस फॉर्म थी और ये एक डांस लैंग्वेज है। और वहाँ पर शर्लॉक उस डांस लैंग्वेज को डिकोड कर लेता है और जिसके बाद जब शर्लॉक उसे डिकोड कर लेता है तो उसे लिखा मिलता है good to meet you Sherlock. और जो लास्ट अकाउंट था जिसमें कि ट्रांजैक्शन हुई थी वो अकाउंट मोरियार्टी का था। और यहाँ पर जो मोरियार्टी है वो शर्लॉक का सब में बड़ा दुश्मन है और शर्लॉक के जितना ही जीनियस भी है। और जिसके बाद हम देखते हैं कि जो शर्लॉक है उसे पता चलता है उसकी बहन को अरेस्ट कर लिया है, जिसके बाद शर्लॉक दोबारा से उस जेल में जाता है और वो उस टाइम पर बहुत गुस्से में रहता है, पर जो ग्रिल रहता है वो उसे बाहर ही रोक लेता है। जिसके बाद जो शर्लॉक बताता है कि मैंने उस क्राइम सीन को देखा है और वहाँ पर कुछ सबूत भी इकट्ठा करे हैं, जिसमें वो बताता है कि वहाँ पर दरवाज़ा खोलने और किसी को घसीटने के निशान थे और साथ ही एक पेन भी पड़ा था जिस पर खून लगा हुआ था। और उसके बाद हम देखते हैं जो ग्रिल का एक आदमी रहता है वो अपने हाथ को छुपा लेता है और उसके हाथ पर सेम वही निशान होता है जो कि किसी के पेन के मारने से होगा। और इसका मतलब ये था कि मे का मर्डर ग्रिल के आदमियों ने करा था। और शायद शर्लॉक ये भी बताता है कि सैरा वहाँ पर थी पर वो वहाँ से निकल चुकी थी जब तक, और उसी टाइम पर एनोला वहाँ पर आ गई और इसलिए तुमने उसे अरेस्ट कर लिया। जिसके बाद ग्रिल कहता है कि स्टोरी अच्छी है, पर जो वहाँ पर चाकू पर जिसके फिंगरप्रिंट्स मिले हैं वो एनोला ही है। पर जो एनोला थी उसने उस चाकू को टच भी नहीं करा था, इसका मतलब उस चाकू पर किसी ने एनोला के फिंगरप्रिंट्स प्लेस करे थे और ये काम ग्रिल का ही था। और ये चीज़ शर्लॉक को पता चल चुकी थी वहाँ पर, और इसलिए शर्लॉक इस वक्त वहाँ से निकल जाता है। उसके बाद हम देखते हैं जो एनोला है उसे फांसी की सज़ा दी गई थी और उसके बाद हम देखते हैं जो शर्लॉक है वो एडिथ के पास जाता है और जो एडिथ थी वो शर्लॉक की मॉम की बहुत अच्छी फ्रेंड थी और वो उससे हेल्प मांगता है। जिसके अगले सीन में हम देखते हैं कि जेल में एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है और उस ब्लास्ट के बाद जो एडिथ थी वो अंदर आती है और वो एनोला को लेकर वहाँ से एक बग्गी की ओर भाग जाती है और उस बग्गी के अंदर एनोला की मोम थी।
जो कि उसे बचाने के लिए वहाँ पर आए थे। और वहाँ पर जब एनोला सेफ हो जाती है तो वो उनसे कहते हैं कि वो इस केस को खुद ही सॉल्व करेगी, जिसके बाद एनोला बेसी के पास जाती है क्योंकि वो सोचता है कि गिरिल को अब पता चल चुका है तो बेसी की जान खतरे में है। और वहाँ पर पहुंचकर बेसी उसे बताती है कि वो किसी दूसरी लड़की के साथ रहती है क्योंकि वहाँ पर टाइफस से लोग मर रहे थे। जिसके बाद हम देखते हैं जो एनोला है वो उस रूम को दोबारा रिविजिट करती है और सारी चीज़ को दोबारा ध्यान से देखती है। और वो वहाँ पर रखे एक गमले को देखते हैं जिसमें कि आधे फूल मुरझाए हुए होते हैं और आधे फूल सही होते हैं। और जिसके बाद वो उनकी डस्ट को देखती है जिसमें कि आधी डस्ट रेड कलर की होती है और आधी डस्ट वाइट कलर की होती है। और जो वाइट डस्ट वाले फूल थे वो मुरझाए हुए थे और जो रेड डस्ट वाले फूल थे वो सही थे। और वो वहाँ पर देखती है कि एक चीज़ भी पड़ा होता है जिसपे कि वाइट डस्ट थी और उसे खाकर वहाँ पर एक रैट भी मर चुका था। और जिसके बाद एनोला समझ जाती है कि सैरा, मे और विलियम यहाँ पर टेस्ट कर रहे थे। और वहाँ पर सैरा को पता चल गया था कि जो तीले बनाने में वाइट फास्फोरस यूज़ होता है उसी की वजह से सबको टाइफस हो रहा है। और सैरा इसी चीज़ को प्रूव करने वाली थी, मगर ऐसा हो जाता तो उन सारे इन्वेस्टर्स का जो प्रॉफिट था वो रुक जाता। और इसलिए सबको सैरा की तलाश है क्योंकि सैरा के पास अभी भी वो पेपर्स हैं। और जिसके बाद एनोला हेल्प के लिए ट्विस्क बेरी के पास जाती है, पर तभी वहाँ पर सिस्की भी आ जाती है और उसकी वही थी जो एनोला को उस बॉल में मिली थी। और जिसके बाद सिसली आकर ट्विस्क बेरी से कहते हैं कि उसे एक बहुत ज़रूरी बात उसे बतानी है, पर जो ट्विस्क बेरी था उसे एनोला से बात करनी थी, इसलिए वो सिसली को वहाँ से भेज देता है। जिसके बाद एनोला सिसली की ड्रेस को देखती है और वो सोचते कि ये ड्रेस उसने पहले भी कहीं देखी है। और जिसके बाद एनोला को याद आता है कि उसने उसे पब में देखा था और वो पूरे टाइम उसी पब में थी और जो मे थी वो उसे ही बचाना चाहती थी वहाँ पर। और वो ट्विस्क बेरी के पास इसलिए आई थी क्योंकि ट्विस्क बेरी एक लॉर्ड जज है और वो अलग अलग फैसलों के ऊपर अपने वोट देता है और वो चाहे तो चीज़ों को ठीक कर सकता है। जिसके बाद एनोला सिसली को ढूँढने के लिए दोबारा बाहर जाती है, पर सिसली वहाँ से जा चुकी थी। जिसके बाद ट्विस्क बेरी और एनोला दोनों ही उस फैक्ट्री में जाते हैं जहाँ पर कि एनोला को शर्लोक भी मिलता है उसी फैक्ट्री में, क्योंकि वो भी अपने केस के क्रिमिनल का पीछा करते हुए यहीं तक आ चुका था। और जिसके बाद वो दोनों जब ऑफिस में पहुँचते हैं तो वो वहाँ पर देखते हैं कि विलियम को किसी ने मार दिया है और वहाँ पर जितने भी सबूत छोड़े गए थे वो चार्ल्स की तरफ इशारा कर रहे थे, क्योंकि अगर विलियम बता देता कि वाइट फास्फोरस से ही टाइफस फैल रहा है तो मिस्टर चार्ल्स का बहुत बड़ा प्रॉफिट रुक जाता। पर यहाँ पर शर्लोक ये बोलता है कि ये सारे सबूत यहाँ पर प्लांट किए गए हैं, जैसे कि यहाँ पर सिगरेट तो रखी गई है पर यहाँ पर कहीं ऐश नहीं है और रियल किलर कोई और है। और जिसके बाद एनोला को विलियम के हाथ में से एक पेपर मिला होता है और वही सेम पेपर होता है जो कि मैंने एनोला को दिया था, और उस पर भी कुछ डांस नोट्स लिखे होते हैं और वो नोट्स को ध्यान से देखती है तो उसे पता चल जाता है कि ये नोट्स नहीं है, वो एक मैप्स है जो कि कोड्स की फॉर्म में लिखे हुए हैं। और वो उस मैप को डिकोड करने के बाद उसी पब में पहुंच जाते हैं और एक सीट तक जाते हैं और उस सीट के नीचे उन्हें बाकी बचे हुए सारे पेपर मिल जाते हैं। और वे पेपर वही सबूत थे और साथ ही उनमें वे पेपर भी थे जो कि उस ऑफिस के रजिस्टर में से फाड़े गए थे। और उन पेपर्स में वो लिस्ट होती है कि कितने लोग उस टाइफस की वजह से मारे गए हैं। और जिसके बाद उनके सामने सिसली आती है और जो सिसली थी वो कोई और नहीं थी, वो सैरा ही थी, जिसके बाद वो अपनी विग हटा लेती है वहाँ पर और वहाँ पर उसे बुरा लगता है क्योंकि विलियम अब मर चुका था। और जिसके बाद हम देखते हैं कि ग्रिल भी वहाँ पर आ जाता है बेसी को लेकर, पर बेसी ग्रिल का हाथ काट कर वहाँ से भग जाती है। और जिसके बाद हमें एक फाइट सीन देखने को मिलता है जहाँ पर कि शर्लोक, एनोला और टिस्क बेरी फाइट कर रहे होते हैं और जो सैरा बेसी थे वो भाग रहे होते हैं। और फाइट करते हुए जो एनोला थी वो एक स्टेज पे थी और वो वहाँ पर बहुत मार खा चुकी थी और जो ग्रिल था वो वहाँ पर एनोला को मारने वाला होता है, पर जो एनोला थी वो वहाँ पर ग्रिल को नीचे गिरा देती है और नीचे गिरकर ग्रिल की डेथ हो जाती है और जो वो पेपर थे वो अब भी सेफ थे। और जिसके बाद शर्लोक के बुलाने पर मिस्टर चार्ल्स भी वहाँ पर आ चुके थे और साथ ही कोप भी आ चुके थे वहाँ पर। और वहाँ पर आकर जो चार्ल्स था वो सैरा को अरेस्ट करने के लिए कहता है, पर जो होम्स था वो कहता है कि ये सारा काम ग्रिल का है और ये सब करने के लिए उसे किसी ने पैसे दिए थे। और साथ ही वो बताता है कि उनके मैच स्टिक के प्रॉफिट को कोई है जो इधर उधर कर रहा है और बहुत सारे इन्वेस्टर्स से बचकर वो सारा प्रॉफिट खुद ही रख रहा है। और जो वो पेपर थे जिसमें उस आदमी का नाम लिखा हुआ था वो सैरा ने फाड़ दिए थे और इसलिए ही ग्रिल को किसी ने हायर करा था कि वो सैरा को पकड़ कर लाए। और जिसके बाद हमें पता चलता है ग्रिल को पैसे देने वाली थी मीरा ट्रॉय, और जो मीरा ट्रॉय थी वो कोई और नहीं मोरियार्टी थी, जो कि अभी तक हर एक चीज़ पर नज़र रख रही थी। और वो एक लेडी है और, और ब्लैक है, इसलिए लोग उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते, पर वो कितनी जीनियस है वो उन्हें वहीं पर पता चलता है। और जिसके बाद जो मीरा है वो बताती है कि वो ब्लैक कलर की और कोई उस पर ध्यान नहीं देता है और ना ही कोई उसकी बात को सुनता है, तो इसलिए उसने डिसाइड करा था कि वो सारा प्रॉफिट खुद ही रखेगी। जिसके बाद जो मिस्टर चार्ल्स थे वो मीरा को अरेस्ट करवा देते हैं और जो वहाँ पर पेपर्स थे उन्हें भी जला देते हैं, क्योंकि जो मिस्टर चार्ल्स थे वो भी कोई इनोसेंट आदमी नहीं थे और उन पेपर्स में वही इन्फॉर्मेशन थी जिसमें कि जितने लोग टाइफाइड से मरे थे उनके नाम थे। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और अगले दिन जो एनोला है और सैरा और बेसी वो तीनों ही उसी फैक्ट्री में जाती हैं और वो सबको बताती हैं कि जो टाइफाइड हो रहा है वो उसी वाइट फास्फोरस से हो रहा है। जिसके बाद वो सारे वर्कर्स स्ट्राइक कर देते हैं और वहाँ पर उस फैक्ट्री को छोड़कर वहाँ से चले जाते हैं। और जिसके बाद हम देखते हैं जो एनोला है उसने अपना नया ऑफिस लिया है जो कि एडिथ की मार्शल आर्ट क्लास के साइड में ही है। और जिसके बाद हम देखते हैं जो शर्लोक है वो एनोला से मिलने के लिए वहाँ पर आया था और वो एक पेपर भी ले रहा था जिसमें वो बताता है कि जो टिस्कबेरी है वो अब एक सही लॉर्ड बन चुका है और उसने मिस्टर चार्ल्स को भी अरेस्ट करवा दिया है और साथ ही वो अब एक ब्रेव मैन बन चुका है। जिसके अगले सीन में हम देखते हैं जो एनोला है वो टिस्कबेरी के साथ बाहर जाती है और उसके बाद हमें दिखाया जाता है शर्लोक के पास कोई मिलने के लिए आता है और जो होते हैं डॉक्टर वॉटसन और उन्हें भेजने वाली थी एनोला। और इसी सीन के साथ इस मूवी का यहाँ पर एंड हो जाता है। तो I hope आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो। और हाँ, अगर आपको इसके पिछले पार्ट यानी enola Holmes 1 की एक्सप्लेनेशन देखनी हो तो उसकी लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप उसे भी कंप्लीट देख सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूँ आपको नई वीडियो में नई मूवी और फिर नई वेब सीरीज के एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।